सनावद के समीप नर्मदा तट स्थित कटघड़ा के अमरनाथ कुठी आश्रम में एक अनूठी घटना घटी। एक सर्प ने आश्रम की गाय गंगा को काटा, जिसमें उसकी मृत्यु हो गई। लेकिन आश्चर्य यह हुआ कि करीब 24 घंटे बाद उसी स्थान पर सर्प ने आकर अपने प्राण छोड़ दिए।
यह अनूठी घटना को लेकर आश्रम सहित आसपास के भक्तगण हतप्रभ हैं। आश्रम में संत अरुण गिरी महाराज ने बताया कि प्रातःकाल करीब पाँच बजे गाय गंगा को उठाने का प्रयास किया गया, किंतु गाय नहीं उठ पाई। गंगा की बीमार दशा देखकर पशु चिकित्सक द्वारा इलाज भी करवाया गया, लेकिन गंगा ने दम तोड़ दिया। दूसरे दिन करीब 24 घंटे बाद उसी स्थान पर सर्प ने आकर दम तोड़ दिया। विधि के विधान से हुई इस घटना से सभी आश्चर्यचकित हैं। इस निमित्त पंडित संत समुदाय सहित श्रद्धालुओं को भोजन प्रसादी ग्रहण करवाई गई। सनावद से प्रभु दोगाया की रिपोर्ट।
नर्मदा अमरनाथ कुटी में हमने गाय रखी थी, उसका नाम हमारा गंगा नाम रखा हुआ था। और सोमवार के दिन करीब पौने पाँच बजे मैं जब गौशाले में गया तो वो अचेत अचेत अवस्था में वो बैठी हुई थी। तो उसको उठा करके दूसरी जगह पे मैं लाया और डॉक्टरों को बुला करके पूरा उसका इलाज कराया। उसने करीब नौ बजे सोमवार को अपना शरीर हमारे हाथों में छोड़ दिया। और फिर हमने उसकी विधिवत जैसे संत महात्माओं का संस्कार होता है, समाधि लगती है, उसी प्रकार से सोमवार के दिन उसका अंतिम संस्कार किया, समाधि लगाई है। और मंगलवार के दिन सुबह जब दोबारा मैं गौशाले में गया, वहाँ दूसरे पशु भी और भी थे, तो उसी स्थान पर उसी सर्प ने आकर के अपने प्राण छोड़े। उस सर्प का भी हमने अग्नि संस्कार करके और माँ नर्मदा में उसकी राख को प्रभावित कर दिया। तो उसका हमने विधिवत रुद्राभिषेक करवाया, नवग्रह पूजन करवाया और उसके पिंड करवाया, पिंडदान वगैरह सब करवाया कल। और आज हमने षोडशी भंडारा जैसे महात्माओं का होता है सोलहवें दिन, तो उसका आज मैंने षोडशी भंडारा किया। उसमें इंदौर से अखंड धाम के महामंडलेश्वर स्वामी डॉक्टर साहब भी आए थे और इंदौर से संत महात्मा आए थे और हमारे बड़वा के मावली अपने जगत गुरु श्री मावली सरकार भी पधारे और ब्राह्मण भी आए बड़वा से और भक्त लोग भी आए और इसमें भाग लिया, उनका योगदान रहा पूरा। और आने वाले समय में इसका भव्य समाधि का भव्य मंदिर बनाने की तैयारी चल रही है। और करीब साढ़े पाँच सौ स्क्वायर फीट ज़मीन में माँ गंगा के नाम से गंगा गार्डन बनाने की तैयारी है, बगीचा बनेगा उसमें और बच्चों के लिए खेलने की जगह वो रहेगी, वो माँ के नाम पे वो स्थापना उसकी करनी है। और हमने गाय न मान करके माँ के रूप में उसको पूजा और माँ के रूप में ही उसका संस्कार किया और माँ के रूप में उसका हमने भंडारा किया।
गौ माता को लेकर बड़ा सुंदर उदाहरण इन्होंने महाराज अरुण गिरी जी महाराज ने अपने आश्रम में और बड़ा ही सुंदरता का प्रतीक देते हुए सनातन धर्म के लिए नहीं तो समस्त धर्मियों को एक सुंदर उदाहरण रखा है, क्योंकि पर्यावरण के लिए वृक्ष की आवश्यकता है, खेती के लिए मल मूत्र गौ के खत की आवश्यकता है, गांव के लिए जो सद्भावना सभी लोगों के मन में प्रागट्य भाव करना चाहिए, ये अरुण गिरी महाराज जी ने अपने आश्रम में सभी गणमान्य नागरिकों को नागरिकों को लेके और संत महंतों के साथ में ये जो कार्यक्रम किया है, ये एक समाज को दिशा देने के लिए, क्योंकि हम दिन ब दिन देखते जा रहे हैं कि वृक्ष कटते जा रहे हैं, इसलिए आज इन्होंने वृक्षारोपण और साथ ही साथ में गौ माता गौ माता का ऐसा प्रतीक उदाहरण दिया समाज को कि हम तो गौ तो रख लेते हैं, गौ तो रख लेते हैं, लेकिन गौ माता की सेवा भी कर लेते हैं, लेकिन गौ हमारे जीवन का कितना बड़ा सामाजिक अंग है, सामाजिक अंग है, राष्ट्र की नहीं पूरे देश की धरोहर है, इसका प्रस्तावित उदाहरण आज इन्होंने गौ माता का कार्यक्रम किया। जिस गौ माता के कार्यक्रम में गौ माता के प्रति जो इनके अंदर की मन भावना, सारे जितने गौ भक्त हैं, क्योंकि हम माँ माँ को तो माँ मानते ही हैं, जिस माँ को माँ से हम जन्म लेते हैं उनका साल भर दूध पान करते हैं, लेकिन गौ माता एक ऐसी गौ माता है कि जिनका दूध पान हम पूरे जीवन भर करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।